बरसात गिरी और कानों में इतना कह गई कि गर में किसी की भी हो हमेशा नहीं रहती शम्शान तेरा हिसाब बड़ा ही नेक है तेरे यहां अमीर हो या गरीब सबका बिस्तर एक है दिगरियां तो तालीम के खर्चे की रसीदे हैं घ्यान तो वही है जो किरदार में जलके सत्य कभी कमजोर नहीं होने देता जान कभी दुखी और भैभीत नहीं होने देता और प्रेम कभी घरणा नहीं करने देता बुरा समय आपको जिन्दगी की उन सभी सच्चाईयों का सामना करवाता है जिनका आपको अच्छे समय में कभी खयाल भी ना आया होगा जो मिल रहा है वही तुम्हारे लिए बेहतर है ये तुम नहीं जानते पर देने वाला बखुर भी जानता है धैरे कड़वा तो हो सकता है परन्तु उसका फल सदेव मीठा ही होता है जिन्दगी में सोच का अंधेरा रात के अंधेरे से ज्यादा खतरनाक होता है इसी लिए जिन्दगी में चिंता नहीं बलकि चिंतन करें नरक के तीन द्वार है वासना लालच और क्रोध क्रोध मस्तिश्क के दीपक को बुझा देता है क्रोध आने पर चिलाने के लिए ताकत नहीं चाहिए मगर क्रोध आने पर चुप रहने के लिए बहुत ताकत चाहिए मोन सबसे अच्छा उत्तर है किसी ऐसे व्यक्ति के लिए जो आपके शब्दों का महत्व ना समझे किसी व्यक्ति के प्रती इतना भी समर्पन नहीं होना चाहिए कि आप स्वयंग को ही धीरे धीरे खोने लग जाएं अपने कर्म पर अपना मन लगाओ ना कि उसके फल पर जैसे तेल समाप्त होने पर दीपक बुझ जाता है उसी प्रकार कर्म के क्षीन हो जाने पर भाग्य भी समाप्त हो जाता है प्रार्थना और ध्यान इंसान के लिए बहुत आवश्यक है प्रार्थना में भगवान आपकी बात सुनता है और ध्यान में आप भगवान की बात सुनते हैं घर तब तक नहीं तूटता जब तक कि फैसला बड़ों के हाथ में होता है पर जब घर का हर कोई बड़ा बनने लगे तो घर तूटने में देर नहीं लगती मजाक में अक्सर इनसान दिल की बात बोल जाता है बस समझने वाले समझ जाते हैं और नय समझने वाले उसे मजाक समझ कर भूल जाते हैं लड़ो जगड़ो पर परिवार से अलग होने की बात कभी मत सोचो क्योंकि उन पत्तों की कोई कदर नहीं होती जो पेड से अलग होकर गिर जाते हैं कोई तूटे तो उसे सजाना सीखो, कोई रूठे तो उसे मनाना सीखो, रिष्टे तो मिलते हैं मुकदर से, बस उन्हें खूब सूर्ती से निभाना सीखो, सब का ख्याल रखो, परंतु अपना भी ख्याल रखो, हमेशा मुस्कुराते रहो, कभी अपने लिए तो कभी अपन के लिए